जै जिनेंद्रा जै भोलेना दोस्तों दो बच के चार मिनेट 2.04 पीम और मार्केट अब आखरी के डेड़ गंटा बचा है अब मैं आपको थोड़ा सा जो मुझे लग रहा हो बतारता हूं अब मार्केट 9165 का यहां पे लो दिखा रहा तो 91700 यह एक्स्ट्रीम पॉइंट आ गया है यहां से मार्केट अब रिकवरी मारेगा दोस्तों एक अच्छी रिकवरी मारेगा लास्ट मोमेंट में तो लेकिन आपको यह खुश नहीं होना कि भाई आज देजी आ गई कल भी यह ना टक करगा कल भी आपको सिब अपना कॉल भाई रखना यह वाला 9400 या 9300 य अधा कर लेना है वही मैंने समझाया था एक बार में आज पूरा नहीं तो यह आपको होल्ड रखना इसमें कोई डर नहीं यह 300 का भाई आएगा डाइसो से 300 का पक्का भाव आएगा 21 तारीक के पहले पहले और फिर भी इसमें 34 का स्टॉप लोस दिया था मैंने वह आपको ध्यान रखना है तो अभी यहां पर बाइंग बनता है लेकिन मार्केट लेकिन क्या है सो दो सो पॉन ऐसा तो लग रहा यार बैंग इफ्टी कही ही ने कहीं मुझे लग रहा ऐसा कि आज लास्ट मोमेंट वहाई तोड़ने का मोड़ है लग तो रहा है ऐसा लग रहा बैंग रिफ्टी आज 19 500 आके मानेगा ऐसा लग रहा मुझे फिर भी मैं यहां कोई भाई कॉल नहीं दे रहा हूं क्योंकि आज मैंने साफ सब्दों मे लेके चल जाना बस अपना क्योंकि कल आज चार वजे मैडम क्या बोलती है कल क्या इंपक्ट कल गैप भी तो कर सकते हैं और कल जुला के भी रख सकते हैं ज्यादा तर चांसे कल इनको जुला के रखना चाहिए मार्केट को ताकि शॉर्टर्स को फुल कंफिडेंस हो जाए खाली 9100 के नीचे क्लोज नहीं होना चाहिए बस कल की डेट में यह चेक करना अगर क्लोज नहीं होता है तो नेक्स्ट विक आप 9700 तो पक्का ही देखोगे बिफोर थस्टे की एक्सपारी तक और 10,000 भी देख सकते हो तो अभी प्लानिंग यह है सांत रहिए आज जो ट्रे आलिस क्रोस होता हुए दिख रहा है यह 128 का 85 का भाव है और आज तो हिंदुस्तान लिवर भी स्ट्रॉंगली कड़ा हुआ है तो यह लास्ट में शाइद उपर ही जाने के लिए तयार है लास्ट में 32 तोन्याल है मैं आपको इसकी चाल से बता रहा हूं इसकी चाल यह लग बता रहा हूं और बैंक निफ्टी भी थोड़ा सा मुझे लग रहा है क्योंकि बार बार यह 19,000 का घर को नहीं तोड़ रहा है तो कहीं न कहीं इसमें बड़ी चाल आज लास्ट में लेकिन वो कल फिर वापिस नाटा कोगा याद रखिए तो जैज ने और कल अगर गैप अ इसलिए कॉल को तो बाई करके जाना ही है जै जिने अंदर जै बोले ना जहीं